बिहार सरकार ने जब से जेल नियमावली में बदलाव किया है, तब से पूरे बिहार की राजनीति में एक भूचाल सा आ गया है। हालाँकि लोगों ने यह अनुमान लगाना शुरू कर दिया था कि ये तमाम चीज़ें जो है बाहुबली नेता आनंद सिंह को, आनंद मोहन सिंह को रिहा करने के लिए की जा रही है। लोगों ने ये पहले से ही अनुमान लगाना शुरू कर दिया था और अंततः आज आनंद मोहन की रिहाई भी हो चुकी है। इससे कई लोग नाराज़ हैं तो कई लोग खुश हो, अपनी खुशी जाहिर कर रहे हैं। भाजपा के कई बड़े नेता भी इस तमाम मुद्दे को लेकर अपनी बात रख रहे हैं तो कुछ लोग इसका आनंद मोहन की रिहाई का समर्थन कर रहे हैं तो कुछ लोग जो है इस आनंद मोहन की रिहाई का विरोध भी कर रहे हैं। अभी हमने हाल ही में सुना था राजना ये गिरिराज सिंह का बयान, तो उन्होंने आनंद मोहन सिंह को बेचारे तक कह दिया और इस तमाम चीज़ों को सही ठहराया। लेकिन भाजपा के ही कई ऐसे नेता हैं जो इन तमाम चीज़ों पर अपनी मुंह नहीं खोल रहे हैं, अपनी बात रखना नहीं चाह रहे हैं। तो हालांकि ये तमाम चीज़ें ऐसी है जो कि पहले से ही लोग अनुमान लगा रहे थे कि ये तमाम चीज़ें आनंद मोहन को रिहा करने के लिए की जा रही है। और जो आनंद मोहन एक बड़े राजपूत समाज के नेता हैं, एक बड़े लीडर हैं, तो ये तमाम चीज़ें जो की जा रही है वो आने वाले लोकसभा चुनाव में राजपूत वोट को अपने फेवर में करने के लिए की जा रही है। और लेकिन इससे जो है एक दलित समाज के लोग जो हैं वो काफ़ी नाखुश हैं। नीतीश कुमार पर वो अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। हमने देखा कि मायावती भी किस तरह से इस पर नीतीश कुमार को फटकार लगाती हुई अपना एक ट्वीट उन्होंने किया था, वो जारी किया था। और इन तमाम चीज़ों के बीच जो है आनंद मोहन रिहाई के बीच जो है एक ख़ास चीज़ जो है एक चर्चा का विषय बना हुआ है। हमने देखा कि सोशल मीडिया पर राजबल्लभ यादव का जिक्र हो रहा है, उनका जिक्र किया जा रहा है। तो कुछ लोगों का ये कहना हुआ कि ये राजबल्लभ यादव जो है ये वही राजबल्लभ यादव हैं जो नवादा के पूर्व विधायक थे और इन पर कई मासूम बच्चियों के बलात्कार का इल्ज़ाम लगा और ये उसमें जेल में हैं। उन्हीं उसी राजबल्लभ यादव को रिहा करने के लिए उसी राजबल्लभ का यादव का ये नाम आया है। लेकिन हमने जहाँ तक तहकीकात किया तो मुझे लगा कि ये वो राजबल्लभ यादव नहीं है। इनकी जो है उम्र, जो राजबल्लभ यादव की को की रिहाई की जा रही है, इनकी उम्र करीब बयासी साल है। हाँ, बयासी साल है और ये जो है 1990 से ही जेल में बंद थे। इन पर 1990 में ही किसी सज़ा को लेकर आरोपित आरोप सिद्ध हुआ था और तभी से ये बंद थे। ये कोई और राजबल्लभ यादव है, ये वो राजबल्लभ यादव नहीं है जो कई मासूम बच्चियों से बलात्कार के जुर्म में जेल में बंद हैं। ये वो राजबल्लभ यादव नहीं है।
हालांकि आनंद मोहन के बेटे और उनकी पत्नी जो है राजद से विधायक भी हैं, कई लोगों को पता है। और आने वाले लोकसभा चुनाव में नीतीश कुमार ने जिस तरह से नीति बिहार सरकार ने इसे जेल नियम नियम वाली में बदलाव करके इन्हें जेल से रिहा करवाया गया है, अब आने वाले लोकसभा चुनाव में देखने को मिलेगा कि क्या राजपूत समाज के जो वोटर हैं नीतीश कुमार के फेवर में आते हैं या नहीं आते हैं। ये तमाम चीज़ें अब आगे देखने को मिल सकता है।